Welcome back to channel दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। जैसे कि पता होगा अभी बिहार में बहुत ही जल्द आपका बिहार में शिक्षक बहाली भर्ती परीक्षा जो कि TRE 3 होने वाला है, उसी को देखते हुए आप लोग का अभी जो क्लास चल रहा है वो Current Affairs का चल रहा है। इसमें मैं जून 2023 से लेकर मई 2024 के बीच में जो भी top 500 most important current affair है उसका सीरीज चल रहा है, ठीक है। तो ये आज इस सीरीज का तीसरा वीडियो होने वाला है। इससे पहले भी, सॉरी, ये चौथा वीडियो होने वाला है। इससे पहले पार्ट थ्री तक यहाँ पे अपलोड कर दिया गया है। अगर कि आप लोगों ने पार्ट थ्री तक यानी कि 300 क्वेश्चंस नहीं देखे हैं तो पहले जाकर पहले उसको देख लीजिए, उसके बाद यहाँ से आप क्लास को स्टार्ट कर सकते हैं। बिना देर किए क्लास को हम स्टार्ट करेंगे। यह, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट दोस्तों क्लास होने वाला है, जिसमें कि देखिए Current Affairs अगर पढ़ने के लिए आप स्टार्ट कीजिएगा तो एक साल के अंदर मैं बता सकता हूँ कि पाँच हज़ार से अधिक, दस हज़ार, बीस हज़ार भी Current Affairs बन सकते हैं। लेकिन आपको वही Current Affairs पढ़ना है ना जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं सवाल में, ठीक है। तो उसी टाइप का क्वेश्चन हम यहाँ पे करा रहे हैं। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। जल्दी से चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को जल्दी से यहाँ पे लाइक करके अपने दोस्तों के पास ग्रुप में सारे लोगों को यहाँ पे शेयर कर दीजिए कि उन लोग को भी कुछ फ़ायदा मिल सके, ठीक है दोस्तों। आज के क्लास का 301 नंबर क्वेश्चन है कि केंद्रीय सतर्कता आयोग के नए सतर्कता आयुक्त के रूप में किसे यहाँ पे नियुक्त किया गया है। तो वो जो नियुक्त किया गया है एस ए राजीव को किया गया है। देश के पहले कौशल भारत केंद्र का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो ये जो कौशल भारत केंद्र का उद्घाटन हुआ है वो हुआ है उड़ीसा में आपका। एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय महोत्सव समक्का सरलम्मा जतारा कहाँ प्रारंभ हुआ? तो ये जो वर्ड है ना, ये वर्ड ही है साउथ इंडिया का। और साउथ इंडिया में भी देखिएगा ना तो जो जतारा सब ज़्यादा यूज होता है ना वो तेलंगाना आंध्रा में ही यूज होता है। तो अगर के ऑप्शन में केवल तेलंगाना दिया रहे तो आप वहाँ पे इसलिए इसको टिक कर दीजिएगा, तेलंगाना इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि Neeraj Chopra the man who made history पुस्तक के लेखक कौन है दोस्तों? तो इसका जो ये जो पुस्तक है इसका जो लेखक है वो नारिस प्रीतम जी हैं यहाँ पे, ठीक है। अगला सवाल आता है कि Dada Saheb Phalke international film festival 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसे मिला है? इससे पहले मैंने आपको बताया कि दादा साहेब फाल्के फेस्टिवल दादा साहेब फाल्के अवार्ड किसको मिला है। तो जरूर से जरूर यहाँ पे कमेंट सेक्शन में आप लोग के लिए होमवर्क है, बताइएगा कि दादा साहेब फाल्के अवार्ड किसको मिला है, ठीक है। बाकी जो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का सर्वश्रेष्ठ अभिनेता चुना गया है वो शाहरुख खान जी को यहाँ पे चुना गया है। अगला सवाल आता है कि भारत और जापान सेना के बीच में धर्म गार्जियन 2024 का पांचवा संस्करण का आयोजन कहाँ पे हुआ है? तो ये जो हुआ है राजस्थान में हुआ है। भारतीय सेना की पहली महिला सूबेदार कौन बनी है? तो ये जो बनी है प्रीति रजक बनी है। और दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? तो वो बने हैं बर्नार्ड अर्नोल्ड। याद रखिएगा जेफ बेजोस जो हैं और जो टेस्ला के मालिक हैं वो अभी हट गए हैं। यहाँ पे जो अभी दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं तो वो बने हैं बर्नार्ड अर्नोल्ड, ठीक है। ये देखिए हमेशा ये चेंज होता है वर्ष के अनुसार। तो ये जब ये अगर के अब मैं आपको बताऊं तो ये फरवरी मास का ये चीज़ें दिया गया है, फरवरी के लिए। बाकी जो भी अपडेट होगा मैं उसको अपडेट कर दूंगा। अगला आता है यहाँ पे खेलो इंडिया शीतकालीन खेलों के चौथे संस्करण का उद्घाटन कहाँ हुआ? तो ये जो हुआ गुलमर्ग में। अगला सवाल आता है कि दुनिया के तीसरी सबसे बड़ी मस्जिद का उद्घाटन कहाँ पे हुआ है? तो ये जो हुआ है वो अल्जीरिया में हुआ है, ठीक है। और राष्ट्रीय विज्ञान दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो इससे पहले ही मैंने बता दिया कि जो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस है वो 28 फरवरी को आपका मनाया जाता है, ठीक। अगला सवाल आता है कि भारत का लोकपाल किसे नियुक्त किया गया है? तो वो किया गया है अजय मानिकराव खानविलकर जी को यहाँ पे नियुक्त किया गया है। भारत के किस सबसे बुजुर्ग तिरानवे साल के सांसद का यहाँ पे निधन हुआ है? तो वो शफीकुर रहमान वर्ग का यहाँ पे ये निधन हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से आपका फरवरी 2024 तक के जो भी Current Affairs था वो कंप्लीट होता है। अब यहाँ से स्टार्ट होता है मार्च 2024 का Current Affairs. पहला ही सवाल आता है मार्च में 314 नंबर सवाल नंबर आएगा कि बेसिक स्ट्रक्चर एंड रिपब्लिक पुस्तक के लेखक कौन है? तो जो ये पुस्तक है इसका लेखक यहाँ पे पी एस श्रीधरन श्रीधरन पिल्लई जी हैं। यहाँ पे अंतरिक्ष में भारत का अपना अंतरिक्ष केंद्र कब तक होगा? तो वो जो टारगेट रखा गया है कि अपना जो अंतरिक्ष में वहाँ पे अंतरिक्ष केंद्र होगा वो होगा 2035 तक। किस आईआईटी ने भारत के सबसे बड़े ड्रोन पायलट प्रशिक्षण सुविधा की शुरुआत किया है? तो ये जो किया है वो आईआईटी गुवाहाटी में किया गया है, आप लोग इसको भी याद रखिएगा। अगला सवाल आता है कि अलेक्जेंडर स्टब किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो ये जो बने हैं वो फिनलैंड के बने हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। किस देश में पहली बार गीता महोत्सव मनाया जा रहा है? तो ये जो मनाया जा रहा है वो यहाँ पे आपका श्रीलंका में मनाया जा रहा है। फिर आता है कि टी ट्वेंटी में सबसे तेज शतक तैंतीस गेंद में किस खिलाड़ी ने बनाया है? तो ये जो बनाया है जॉन निकोल लॉफ्टी ने यहाँ पे बनाया है। उसके बाद आता है कि एनएसजी का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो जो दोस्तों एनएसजी का महानिदेशक नियुक्त किया गया है वो दलवीर सिंह चौधरी को बनाया गया है, ठीक है। अगला सवाल है किस शहर में महाराणा प्रताप की 21 फीट की मूर्ति का अनावरण किया गया है? तो महाराणा प्रताप याद रखिएगा, महाराणा प्रताप की 21 फीट का जो मूर्ति बनाया गया है वो बनाया गया है हैदराबाद में, तो आप लोग इसको भी भूलिएगा नहीं, ठीक है। अगला सवाल आता है किस राज्य सरकार ने विधवा पुनर्विवाह महोत्सव योजना शुरू करने की घोषणा किया है? तो ये जो किया है यहाँ पे झारखंड में, वहाँ पे विधवा जो भी होगी उनको दोबारा विवाह करने के लिए प्रोत्साहन किया जाएगा। अगला सवाल आता है कि 9 मार्च 2024 को हुई इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता के विजेता कौन बनी है? तो वो बनी है क्रिस्टीना पिस्कोवा, आप लोग याद रखिएगा। कौन सा कानून केंद्र सरकार को जम्मू कश्मीर में मुस्लिम कॉन्फ्रेंस गुटों के गैर कानूनी संघ घोषित करने का अधिकार देता है? तो वो जो है गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ, आप लोग ये चीज़ याद रखिएगा। अगला सवाल आता है कि भारत के किस राज्य में तेंदुओं की सबसे बड़ी आबादी रहती है? तो वो मध्य प्रदेश में रहती है। सबसे ज़्यादा बाघ भी पाया जाता है वो मध्य प्रदेश में पाया जाता है। सबसे ज़्यादा जंगल भी जो पाया जाता है वो मध्य प्रदेश में पाया जाता है। तो ये सारा फैक्ट याद रखिएगा। 2022-23 की सीजन के रणजी ट्रॉफी का किस टीम ने जीता है दोस्तों? तो वो जो जीता है यहाँ पे मुंबई ने जीता है। किसे हाल ही में भारत का चुनाव आयुक्त यहाँ पे नियुक्त किया गया है? तो जो चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है वो सुखबीर और ज्ञानेश कुमार को नियुक्त किया गया है, याद रखिएगा ये वीवीआई है, ठीक है। अगला सवाल आता है।
कि हाल ही हाल ही में कौन सा राज्य समान नागरिकता संहिता यूसीसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? ये सवाल आपका टीआरई टू में यहाँ पे पूछा जा चुका है, तो आप लोग याद रखिएगा जो समान नागरिक संहिता जो लागू करने वाला पहला राज्य बना है वो उत्तराखंड बना है। और कल का वीडियो में शायद मैंने बताया था कि जो ये जो यूसीसी का जो कमेटी बना है उसका अध्यक्ष कौन थे, तो ये आप लोग जरूर से कॉमेंट सेक्शन में बताइएगा। और कि आपने वीडियो देखते देखते यहाँ पर आ गए हैं तो जरूर बताइएगा कि यूसीसी का जो मैं अध्यक्ष बताया था वो कौन था, ठीक है। अगला सवाल आता है कि हर साल विश्व किडनी दिवस कब मनाया जाता है? तो वो जो मनाया जाता है मार्च का दूसरा गुरुवार को यहाँ पे मनाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन भूटान के प्रधानमंत्री है? तो वो जो भूटान के प्रधानमंत्री है दासो सेरिंग तबोके, यहाँ पे ये भूटान के प्रधानमंत्री हैं। फ्लाई 91 क्या है दोस्तों? तो फ्लाई 91 एक क्षेत्रीय एयरलाइंस है, याद रखिएगा। हाल ही में किस मादा चीता ने कूनो राष्ट्रीय उद्यान में पांच शावकों को जन्म दिया है? तो वो जो मादा चीता का नाम था वो गामिनी नाम था, ये याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला आता है कि अग्नि फाइव मिसाइल का विकास किसने किया है? तो ये जो विकास किया ये वो डीआरडीओ के द्वारा विकसित विकास किया गया है। फिर आता है कि छियानवेवें अकादमी पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का ऑस्कर पुरस्कार किसे जीता है? तो वो जो यहाँ पे जीता है वो सिलियन मर्फी ने जीता है, आप लोग याद रखिएगा। किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ ऑस्कर पिक्चर का पुरस्कार मिला है दोस्तों? तो वो जो मिला है यहाँ पे ओपेनहाइमर को मिला है, तो आप लोग ये याद रखिएगा। कोई बच्चा यहाँ पे ये कमेंट किया था, मैंने पढ़ा था कमेंट कि सर आपने तो ऑस्कर के लिए ऑस्कर का जो सवाल है वो कुछ ऐड ही नहीं किए। देखिए यहाँ पे ये मैंने ऐड किए रखे हैं, इसके ऊपर भी और इसके नीचे भी। जो यहाँ पे है ऑस्कर अवार्ड के लिए चुना गया है वो ओपेनहाइमर को चुना गया है, ठीक है। ओपेनहाइमर के यहाँ पे डायरेक्टर कौन है, आप लोग का यहाँ पे होमवर्क है, डायरेक्टर आप लोग कमेंट में लिखते जाइएगा, जिनका भी राइट आंसर होगा मैं उनको हर्ट दे दूंगा ताकि वहाँ पे सारे लोग समझ जाएं कि ये राइट आंसर है। अगला सवाल आता है कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भूटान का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा प्रदान किया गया है? यानी कि आपको बताना है कि भूटान का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा है जो नरेंद्र मोदी जी को मिला है। ड्रुक ग्यालपो का आदेश, ये उसका यहाँ पे नाम है जो कि सर्वोच्च पुरस्कार है। अगला आता है किस तारीख को शहीद भगत सिंह राजगुरु सुखदेव को शहादत दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो वो जो मनाया जाता है तेईस मार्च को मनाया जाता है। और रूस में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो भारत के जो अगले राजदूत हो गए रसिया में वो विनय कुमार जी हो गए, याद रखिएगा ये चीज़ को। हाल ही में <coughs> हुई रूसी राष्ट्रपति चुनाव में राष्ट्रपति के रूप में किसी चुना गया है? तो व्लादिमीर पुतिन जी को जो पहले थे उन्हीं को यहाँ पे चुना गया है दोस्तों, ठीक है। <clears throat> 340 नंबर क्वेश्चन है कि भारत के वर्तमान चुनाव आयुक्त कौन है? तो जो वर्तमान चुनाव आयुक्त है वो है राजीव कुमार, ठीक है। अगला सवाल है कि 30 मार्च 2024 को किस पूर्व प्रधानमंत्री को मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया? तो ये जो सम्मानित किया गया है चौधरी चरण सिंह और बीपी नरसिम्हन राव जी को यहाँ पे किया है। मज़ा आ रहा है पढ़ने में ना, देखिए मज़ा लेकर पढ़ ले कीजिए यार। अगर कि आप लोग यहाँ तक देखते देखते अगर थोड़ा सा गाना वाना भी सुन लीजिए, लेकिन कंटिन्यू वीडियो आप लोग देखकर इसको ख़त्म कीजिए। कम से कम आप लोग को सारे लोग को दो से तीन बार ये वीडियो को देखना है, क्योंकि देखिए ये वन लाइनर है। अगर कि आप लोग अच्छे से नहीं देखिएगा, अच्छे से दिमाग में सेट नहीं होगा तो एग्जाम में थोड़ा सा नहीं पकड़ा पाएगा, इसलिए एक दो बार देख लीजिएगा ना तो आपका दिमाग में सारा क्वेश्चन सेट हो जाएंगे। देखिए यहाँ पे जैसे मैंने पहले बताया कि जो दुनिया के सबसे अमीर आदमी थे तो वहाँ पे फरवरी में जो था वो चेंज हो गया था, लेकिन यहाँ पे हुनरू ग्लोबल रिच लिस्ट 2024 के अनुसार में विश्व के सबसे अमीर व्यक्ति का खिताब पुनः किसने प्राप्त किया है, तो एलन मस्क ने प्राप्त किया है। उसके एलन मस्क से पहले वो बने थे जो मैंने बताया अभी, और उसके बाद फिर से ये एलन मस्क जी बन गए हैं। इनका स्पेस एक्स के मालिक है और ट्विटर का भी मालिक है, जिसको वर्तमान में एक्स नाम दे दिया गया है। यहाँ से स्टार्ट होता है अप्रैल 2024 का Current Affairs, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पे देखिए पहला ही सवाल है 343 नंबर क्वेश्चन कि पेरिस में 2024 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में जूरी सदस्य के रूप में सेवा करने वाले भारत की पहली महिला के रूप में किसने इतिहास रचने के लिए कौन तैयार है, तो ये जो भारतीय महिला हैं वो बिल्किस मीर हैं, आप लोग याद रखिएगा। फिर आता है पोकालियम त्यौहार आमतौर पर किस तमिल महीने में मनाया जाता है, तो वो पंगुनी महीना मनाया जाता है। पंगुनी मतलब मार्च अप्रैल के महीना को कहा जाता है तमिल भाषा में। अगला आता है कि चंद्रमा और अन्य खगोलीय पिंडों के लिए प्रस्तावित मानक समय क्या नाम है, तो उसका जो प्रस्तावित मानक समय है नाम है उसको एलटीसी नाम है, याद रखिएगा एलटीसी। एलटीसी का फुल फॉर्म क्या होता है, समन्युक्त चंद्र समय, ठीक है। अगला आता है कि यूपीआई का क्या मतलब होता है, तो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। एलटीसी वाला भी सवाल पूछा जा चुका है, यूपीआई वाला भी सवाल पूछा जा चुका है, तो आप लोग इसको भी याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, ठीक है। अगला सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल जैसे ही आइएगा पूछा गया है कैंसर के लिए भारत की पहली घरेलू जीन थेरेपी का नाम क्या है दोस्तों, तो उसका नाम है नेक्सकार 19, आप लोग याद रखिएगा। और मिस्र में तीसरी बार प्रधानमंत्री सॉरी राष्ट्रपति किसे चुना गया है, तो वो जो मिस्र का तीसरी बार राष्ट्रपति चुना गया है वो चुना गया है अब्देल फतह अल सिसी को चुना गया है। फिर आता है कि अरुणाचल प्रदेश का चीनी नाम क्या है। आप देखते हैं कि चीन है ना, ये पगला आदमी जो चीन देश है ये ये हमेशा बोलता है ना कि अरुणाचल प्रदेश मेरा है मेरा है। अरे गधा आदमी, वो तुम्हारा कैसे हो सकता है, उनको कहने से थोड़ी वो हो जाएगा, ठीक है। तो वो जैसे जो हम लोग इसको अरुणाचल प्रदेश बुलाते हैं ना, तो वो बुलाता है कि इसका अरुणाचल प्रदेश नाम नहीं है, मेरा भाषा में इसको जगनान जंगनान क्या पता नहीं नाम बोल रहा है, ये नाम है उसको चीनी नाम में ये उसको पुकारता है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये चीज़ भी। अगला आता है 350 नंबर क्वेश्चन कि भारत और श्रीलंका के बीच पाक जलडमरू मध्य में स्थित विवादित द्वीप का नाम क्या है। भारत और श्रीलंका के बीच में जो पाल जलडमरू मध्य है, आपको पता होगा, दोनों को विभाजित करता है, तो उसमें जो ये कच्चा थीवू द्वीप है ना, ये थोड़ा सा विवाद चल रहा है ये दोनों देशों के बीच। अगला सवाल आता है कि हाल ही में सेनेगल का राष्ट्रपति किसे चुना गया है या किसने में जीत हासिल किया है, वो जो यहाँ पे चुने गए हैं कि बसीरो डियो मागे फे। इस एक बार आप लोग वीडियो को पॉज करके थोड़ा सा नाम टफ है, आप लोग देख लीजिएगा। अगला आता है कि क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग के अनुसार विकास अध्ययन के क्षेत्र में जेएनयू ने विश्व स्तर पर कौन सा स्थान हासिल किया है दोस्तों? तो जो यहाँ पे टॉप ट्वेंटी में दुनिया का जो यूनिवर्सिटी है ना, उसमें जेएनयू यहाँ पे बीसवें स्थान पर आता है, आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। अगला सवाल है कि ईवीएम के संदर्भ में वीवीपैट का मतलब क्या होता है? ठीक है, वीवीपैट का मतलब क्या होता है? तो वो होता है voter verified paper audit trail होता है, आप लोग याद रखिएगा, सवाल पूछा जा सकता है, ठीक है। अगला है सवाल यहाँ का, विश्व होम्योपैथी दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो ये जो मनाया जाता है बीस सॉरी दस अप्रैल को मनाया जाता है, जो कि यहाँ पे राइट आंसर होता है। अगला सवाल है कि अंतरिक्ष अन्वेषण के लिए 2024 John L Jack Swigert junior पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो ये जो अजीबोगरीब पुरस्कार है वो चंद्रयान थ्री मिशन टीम को, जो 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 लोग वहाँ पे चंद्रयान थ्री मिशन टीम में थे उनको यहाँ पे सम्मानित किया गया है। अगला सवाल आता है कि 9 अप्रैल 2024 को आयरलैंड के सबसे युवा प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो वो जो बने हैं साइमन हैरिस बने हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीवीआई है, आप लोग इसको याद रखिएगा। फिर आता है उगादी को नए साल के दिन के रूप में किन राज्यों में मनाया जाता है? तो ये जो उगादी होता है नए साल ना, वो आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटका आदि में ये मनाया जाता है, तो आप लोग भूलिएगा नहीं यहाँ पे। अगला सवाल निकल कर यहाँ पे आता है। अगला सवाल क्या है कि विश्व स्वास्थ्य दिवस 2024 का जो थीम था क्या था? तो इसका जो थीम था वो मेरा स्वास्थ्य मेरा अधिकार था, याद रखिएगा। अगला सवाल है कि भारत के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ किसे यहाँ पे नियुक्त किया गया है? तो जनरल अनिल चौहान जी को यहाँ पे नियुक्त किया गया है, ठीक है। 360 नंबर क्वेश्चन है कि भारत में आम चुनाव 2024 का प्राथमिक फोकस क्या था? तो यहाँ पे जो प्राथमिक फोकस है ना, लोकसभा सदस्यों के लिए मतदान, इसका यहाँ पे फोकस है। डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? तो वो जो है समीर वी कामत जी यहाँ पे डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। और अगला सवाल है कि अप्रैल 2024 में भारतीय नौसेना का अगला प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो वो जो नियुक्त किया गया है वाइस एडमिरल दिनेश त्रिपाठी जी को नियुक्त किया गया है, आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। इससे पहले जो थे वो आर हरि कुमार थे, उनके जगह पे इनको नियुक्त किया गया। मैंने स्टार्टिंग में भी पहला क्लास में बताया था ये चीज़ों को। अगला आता है एक्सो स्केलेटन जो प्रौद्योगिकी क्या है? तो ये जो प्रौद्योगिकी है ना, पहन पहनने योग्य संरचनाएं जो मानव शक्ति को बढ़ाती है, ये स्केलेटन है, आप लोग याद रखिएगा। फिर आता है तीन सौ चौंसठ नंबर क्वेश्चन, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि किस सरकार ने युवाओं के धूम्रपान शुरू करने से रोकने के लिए अप्रैल 2024 में एक ऐतिहासिक धूम्रपान प्रतिबंध का प्रस्ताव रखा है। तो ये जो देश है, इस देश में स्मोकिंग धीरे धीरे बैंड किया जा रहा है, तो वो है ब्रिटिश सरकार, आप लोग याद रखिएगा। फिर आता है कि एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में किस सरकार में आयोजित किया गया है? तो ये जो किया गया है कुश्ती का चैंपियनशिप विंस्केक का किर्गिस्तान शहर के में यहाँ पे किया गया है। सॉरी, किर्गिस्तान जो है देश है, उसका शहर है जो मैंने अभी बताया बिम्स्टेक। अगला आता है कि तीन सौ छियासठ नंबर क्वेश्चन कि इजराइल पर ईरान के हालिया हमले का मुख्य कारण क्या है? तो ये जो कारण है वो दशमिक में ईरानी वाणिज्य दूतावास पर इजरायली हमला। जैसे कि पता होगा सबसे पहले इजराइल ने ईरान पर हमला किया था और इसका जो वहाँ पे डिप्लोमेटिक ऑफिस था वहाँ पे हमला किया था, तो उसी को रिएक्ट करते हुए यहाँ पे ईरान ने उसको दोबारा हमला किया था। अभी फ़िलहाल में आप लोगों देखे होंगे जो ईरान के यहाँ पे राष्ट्रपति रईसी थे और रईसी का यहाँ पे विमान दुर्घटना में मृत्यु हो गया। इसका अभी कोई पता नहीं है कि इसके मृत्यु के पीछे में इजराइल का हाथ है या किसका हाथ है, ये अभी खोजबीन चल रहा है इसका। अगला आता है तीन सौ सड़सठ नंबर क्वेश्चन कि भारत के रक्षा सचिव कौन है? तो वो जो भारत के रक्षा सचिव है गिरिधर अरमाने जी हैं, आप लोग याद रखिएगा। फिर आता है कि विश्व बौद्धिक संपदा दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है दोस्तों? तो जो जो मनाया जाता है वो 26 अप्रैल को मनाया जाता है, आप लोग याद रखिएगा। फिर आता है कि किस भारतीय फिल्म को कांस फिल्म महोत्सव के लिए ला सिनेफ श्रेणी में चुना गया है? तो ये जो चुना गया है वो सूरजमुखी के बारे में सबसे पहले पता चला, ये जो है फिल्म इसको चुना गया है। फिर आता है कि अगला सवाल 370 नंबर के हम किस तारीख को विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस मनाते हैं? तो ये जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है 23 अप्रैल को मनाया जाता है, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट सवाल है किस शहर को 2024 के लिए विश्व पुस्तक राजधानी का खिताब प्राप्त है? तो वो स्ट्रासबर्ग में यहाँ पे स्टार्ट है, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है तीन सौ बहत्तर नंबर क्वेश्चन कि विश्व पृथ्वी दिवस 2024 का विषय क्या है, इसका थीम क्या है? ग्रह बनाम प्लास्टिक, आप लोग याद रखिएगा, प्लानेट प्लानेट वर्सेस प्लास्टिक बोल सकते हैं आप लोग। अगला आ रहा है कि यहाँ पे कुश्ती में पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए कोटा किसने हासिल किया है? तो वो जो किया है विनेश फोगाट, अशु मलिक और रितिका हुड्डा जी ने यहाँ पे किया है, आप लोग भूलिएगा नहीं। फिर आता है कि रोइंग में भारत का पहला पेरिस ओलंपिक कोटा किसने हासिल किया है? तो वो जो किया गया है बलराज पंवार जी ने किया है, ठीक है। और यहाँ से अंतिम महीना की शुरुआत होता है मई 2024 का, इसमें देख लेते हैं कुछ और कुछ मिसलेनियस भी सवाल देखेंगे। मई 2024 में यहाँ पे 375 नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट होता है। देखते हैं, पहला ही सवाल है इसमें कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस किसकी वर्षगांठ मनाया जाता है? तो यहाँ पे जो विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस होता है ना, वो विंडहॉक घोषणा के अवसर पर यह मनाया जाता है। माउंट रुआंग ज्वालामुखी का स्थान कहाँ पे है, है? तो ये इंडोनेशिया के उत्तरी सुलावेसी प्रांत में ये पाया जाता है। फिर आता है कि 2 मई 2024 को सोलोमन द्वीप के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो वो जो चुना गया है जेमेरिया मैनले जी को यहाँ पे चुना गया है, ठीक है। 378 नंबर क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? तो जो, जो अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस मनाया जाता है वो 1 मई को मनाया जाता है, तो आप ये चीज़ भी नहीं भूलिएगा। फिर आता है कि चुनाव के संदर्भ में एस एल यू क्या है? तो एस एल यू जो उसका फुल फॉर्म होता है सिग्नल लोडिंग यूनिट है, यहाँ पे ये होता है, आप लोग याद रखिए। एक वी वी पैट हो गया, एक यू पी आई हो गया, एस एल यू हो गया, ये सब इंपॉर्टेंट है, तो इसका फुल फॉर्म आप लोग याद रखिएगा, यहाँ पे भूलिएगा नहीं, ठीक है।
अगला आता है, अगला जो यहाँ पे 380 नंबर क्वेश्चन है कि रॉ, जिसको रिसर्च एंड एनालिसिस विंग भी बोलते हैं, उनके वर्तमान में प्रमुख कौन है? तो उनके जो वर्तमान में प्रमुख हैं वो है सामंत गोयल जी, बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सन हैं। अगला आता है तीन सौ इक्यासी नंबर क्वेश्चन कि आगामी टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए भारत की पंद्रह सदस्यीय टीम का कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? तो जो यहाँ पे टी ट्वेंटी होने वाला है उसका जो कप्तान होंगे रोहित शर्मा जी होंगे, याद रखिएगा। फिर तीन सौ बिरासी नंबर क्वेश्चन है कि तीन सौ सॉरी दो हज़ार चौबीस पेरिस ओलंपिक बैडमिंटन में महिला एकल वर्ग में भारत का प्रतिनिधित्व कौन करेगा? तो जो भारत का प्रतिनिधित्व करने वाले हैं ना वो पीवी सिंधु जी हैं, वही यहाँ पे प्रतिनिधित्व करेंगी। एशियन गेम्स 2023 में एथलेटिक्स में पुरुषों के तीन हज़ार मीटर स्टीपल चेज प्रतियोगिता में भारत का पहला गोल्ड मेडल किसने जीता था? तो वो जो जीते थे वहाँ पे अविनाश साबल जी ने जीते थे, याद रखिएगा ये चीज़ भी, ठीक है। फिर आते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। नेक्स्ट सवाल में जैसे ही आइएगा, नेक्स्ट सवाल दिया गया है कि ग्लोबल इंडियन अवार्ड प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो वो जो बनी है सुधा मूर्ति बनी है, आप लोग भूलिएगा नहीं, याद रखिएगा। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के पारंपरिक शिल्प बसोहली पश्मीना को भौगोलिक जीआई टैग मिला है? तो ये जो पश्मीना है ना वो यहाँ पे कहाँ पे पाया जाता है? वो पाया जाता है जम्मू कश्मीर में, याद रखिएगा। फिर आता है कि आईसीसी में ने पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए ग्लोबल एम्बेसडर के रूप में किसे नामित किया है? तो वो जो किया है यहाँ पे सचिन तेंदुलकर जी को किया है, आप लोग भूलिएगा नहीं, ठीक है। अगला सवाल जैसे ही आइएगा, अगला सवाल जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि reserve bank of India RBI द्वारा एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ईडी किसे नियुक्त किया गया है? वो नियुक्त किया गया है यहाँ पे मुनीश कपूर जी को किया गया है, आप लोग भूलिएगा नहीं, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है कि मध्य प्रदेश की सरकार ने महिलाओं के लिए सरकारी नौकरी में कितने प्रतिशत यहाँ पर आरक्षण देने की घोषणा किया है? वो जो घोषणा किया है वो पैंतीस परसेंट किया है, तो आप लोग याद रखिएगा ये चीज़ों को, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है कि चार अक्टूबर दो हज़ार तेईस को किस राज्य में ग्लेशियर झील के फटने के कारण घटना हुई थी? तो ये जो घटना हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? तो वो घटना हुआ था यहाँ पे सिक्किम में हुआ था, आप लोगों ने न्यूज वगैरह देखे होंगे तो पता होगा। नेक्स्ट आता है तीन सौ बानवे नंबर क्वेश्चन कि एशियन खेल में महिला हॉकी में भारत ने जापान को हराकर कौन सा पदक जीता है? तो वो जो बात पदक जीता है वो कांस्य पदक जीता है, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होता है, आप लोग याद रखिएगा। तीन सौ चौरानवे नंबर क्वेश्चन है कि इजराइल के साथ मुठभेड़ के दौरान खबरों में रही हमास की क्षेत्र की एक आतंकवादी समूह है। तो याद रखिएगा ये जो आतंकवादी समूह यानी कि फिलिस्तीन का है। ये देखिए भारत जो है ना हमास को आतंकवादी नहीं मानता है, तो ये अलग-अलग देशों का अलग-अलग मान्यता है, लेकिन भारत में हमास को आतंकवादी संगठन नहीं माना जाता है, आप लोगों को ये चीज़ पता होना चाहिए। और इसराइल और जो हमास के बीच में ये जो हो रहे हैं वो फिलिस्तीनी है एक तरह से, आप लोगों को पता होगा। तीन सौ पंचानवे नंबर क्वेश्चन है कि भारत ने पहली बार एशियाई खेलों में अपना पहला स्वर्ण पदक किस इवेंट में जीता है? तो वो जो इवेंट में जीता है महिला कबड्डी में जीता है, तो यहाँ पे आपको राइट आंसर होगा। भारत का पहला solar roof cycling track healthway का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये जो किया गया है वो कहाँ किया गया है? हैदराबाद में किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल आता है इजराइल और हमास के बीच में भीषण जंग के बीच में भारत ने अपने नागरिकों की सुरक्षा वतन वापसी के लिए कौन सा अभियान शुरू किया था? तो ये सवाल पहले ही मैंने बता दिया। तो जो वो ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन अजय था, ठीक है। नेक्स्ट सवाल आज का यहाँ पे तीन सौ अंठानवे number question, the book of life my dance with Buddha for success पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये जो पुस्तक है इसके लेखक विवेक रंजन अग्निहोत्री जी हैं, आप लोग याद रखिएगा। फिर तीन सौ निन्यानवे नंबर क्वेश्चन में आता है कि भारत ने किस राज्य में गंगा डॉल्फिन को राज्य का जलीय जीव घोषित किया गया है? तो वो जो किया गया है यहाँ पे उत्तर प्रदेश में किया गया है, ठीक है। किस तमिल लेखिका को सरस्वती सम्मान 2022 जिसे बत्तीसवां बत्तीसवां ये सम्मान है से सम्मानित किया गया है? तो वो किया गया है श्रीमती शिवशंकरी का। आज का वीडियो में हम 400 क्वेश्चन तक ही रहना रहने देते हैं। नेक्स्ट जो क्लास होगा उसमें 400 के बाद हम पढ़ाएंगे आपको। तो कैसा लगा वीडियो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, बाय।